आज में आपके लिए easy, instant और healthy breakfast की recipe लेके आई हूँ जो काफी different है जिसे हमने यहाँ पे पोहे से बना के ready करा है तो चले वीडियो को start करते हैं वीडियो first time wash कर रहे हैं तो चैनल को subscribe कर दीजिए और bell button को press कर दीजिए ताकि सबी वीडियो की notification मिलते रहें यहाँ पे मैंने एक cup के करीब पोहा लिया है जिसे आप 2-3 बार अच्छी तरीके से पानी से wash कर लेजिए और फिर हम इसे 10 minute के लिए यहाँ पे ढाक के रख देंगे अब 10 minute बद हम चेक करते हैं आप लेख सकते हैं पोहे soft हो चुके हैं फिर हम इसे transfer कर लेते हैं एक jar में फिर मैंने यहाँ पे लिया है एक medium साइस का आलू जो कच्छा आलू है जिसे finally chopped कर लिया था आदा cup के करीब दही है और तीन शमच के करीब मैंने यहाँ पे सूजी add की हैं जिसे हम रवाभी कहते हैं और आदा cup के करीब पानी add करते हुए हम इसका एक पिल्कुल fine paste पना के ready कर लेंगे और यह आप देख सकते हैं फिर मैंने इसे एक पाउल में transfer कर लिया है और आप मेरा पैस टेक सकते हैं किस तरीके से बन के ready हो चुका हैं कुछ vegetables add की हैं जैसे दो शमच बारिक कटी हुई शमला मिर्श, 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 दो शमच ब लिजे वह हमारा बैटर पंके लडी हो चुका है फिर मैंने यहां पेन में थोड़ा सा ओईल लिया है एक चमश के करीब इसको इसको ब्रेट कर लीजे और एक बड़ा चमश में आप बैडर यह बैटर इस्प्रेंट किया है और इसे आप थोड़ा सा अच्छी तरीके से स्प् और यह सब हम low flame पे करेंगे और यह हमारा instant healthy breakfast बनके ready हो चुका है आप ज़रूर से recipe try करें और मुझे कमेंट करके बताएं आपको यह recipe कैसी लगी और इसी तरीकी की और वीडियोस देखने के लिए मेरी चैनल को subscribe जरूर करें और bell बटन को प्रेस करें ताकि आपको सभी वीडि notification मिलते रहे और यह आप देख सकते ही कितना soft बनके ready हुआ है